नमस्कार दोस्तों, ससुराल में राज करने के लिए ही जन्म लेती है ये पांच नाम वाली और पांच राशि वाली लड़कियां। क्या आपका भी नाम शामिल है इनमें? जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल noblegyan पर। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ससुराल में राज करने के लिए जन्म लेती है ये पांच नाम वाली लड़कियां। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में पांच नाम वाली लड़कियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि ससुराल में हमेशा ही राज करती है और उनके भाग्य में राजपाट, सुख संपत्ति और धन दौलत का रुतबा होता है। तो कौन सी है वह पांच नाम वाली लड़कियां, इस वीडियो के माध्यम से जान लेते हैं। साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि राशि के अनुसार कौन सी लड़कियां अपने ससुराल में हमेशा राज करती हैं। शादी के बाद जब कोई लड़की ससुराल जाती है तो उसे कई प्रकार के नियमों और कायदों का पालन करना पड़ता है। उसे ससुराल के लोगों के अनुसार खुद को ढालना पड़ता है। हर घर में रहने वाले लोगों का रहन सहन और सोच अलग अलग होती है। जब इतने सारे लोगों के बीच एक लड़की बहू बनकर आती है तो उसे उस घर के माहौल के अनुसार ढलना पड़ता है। जबकि कई लड़कियां ऐसी होती हैं जो ससुराल वालों का रहन सहन ही बदल देती है और खुद अपने अच्छे कर्मों से उस घर पर राज करती है। दोस्तों, ससुराल में जाकर सभी को अपने पक्ष में कर लेना भी एक कला है जो सभी में नहीं होती है। ऐसे में हम आज इस वीडियो के माध्यम से उन पांच नाम वाली लड़कियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि ससुराल पर राज करने के लिए ही जानी जाती है। दोस्तों, इन लड़कियों में कुछ खास बात होती है या हम कह सकते हैं कि इनका गण प्रभावी होता है, जिसके कारण ससुराल में इनकी ही चलती है। यह अपने हुनर के चलते पूरे परिवार को अच्छे से संभाल लेती है। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सी है वह राशि जो करती है ससुराल वालों पर राज। सभी राशियां एक दूसरे से अलग होती हैं और कुछ ऐसी राशियां हैं जिनकी लड़कियां अपने आसपास के लोगों और ससुराल के लिए भाग्यशाली हो सकती हैं। आइए जानें उनके बारे में यहाँ विस्तार से। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुल बारह राशियां होती हैं और प्रत्येक राशि का कोई ना कोई स्वामी ग्रह होता है। सभी राशियों के लोग स्वभाव में एक दूसरे से अलग होते हैं। आपकी राशि ही आपके व्यक्तित्व और भविष्य का निर्धारण करती है। कुछ राशियां ऐसी होती हैं जिनकी लड़कियां की किस्मत की धनी मानी जाती हैं और वह अपने आसपास भी सकारात्मक वातावरण बिखेरते हैं। ये लड़कियां जिस घर में जन्म लेती हैं वहां तो सुख समृद्धि आती ही है और शादी के बाद ये ससुराल में भी सौभाग्य लाती है। यह अपने पिता, पति और ससुराल पक्ष के लिए बहुत शुभ होती हैं। आइए जानें उस राशि के बारे में जिसकी लड़कियां ससुराल के लिए बहुत शुभ होती हैं और शादी के बाद उनके घर में हमेशा सकारात्मक माहौल बना रहता है। नंबर एक, मेष राशि। इस राशि की लड़कियों का स्वामी ग्रह मंगल है, इसलिए इन पर हमेशा मंगल की कृपा रहती है। ये हर जगह पर शुभ वातावरण बनाती हैं। इस राशि की लड़कियां काफी ऊर्जावान होती हैं और हर काम को पूरे जोश के साथ पूरा करती हैं। मंगल के प्रभाव से इस राशि की लड़कियां काफी साहसी होती हैं, इसलिए किसी भी कठिन परिस्थिति से जल्द ही बाहर निकल जाती हैं। ससुराल में भी अपने स्वभाव से वह सबकी लाडली बन जाती हैं। वह जैसे ही ससुराल में शुभ कदम रखती हैं, वहां का वातावरण शुभ होने लगता है। ये सबका पूरा ध्यान रखती हैं और ससुराल के लोगों के बीच सामंजस्य बनाए रहती हैं। नंबर दो, वृषभ राशि। वृषभ राशि की लड़कियां बहुत ही भाग्यशाली होती हैं। ये बहुत मेहनती, ईमानदार और बुद्धिमान होती हैं और अपनी योग्यता के बल पर कोई ऊंचा पद हासिल करती हैं। यदि इनके भाग्य की बात करें तो ये जिससे भी जुड़ती हैं उसे सकारात्मक ऊर्जा देती हैं। इस राशि की लड़कियां जिससे भी शादी करती हैं उसकी किस्मत बदल जाती है और उसे भी जीवन में सफलता जल्दी मिलती है। यह अपने पति और ससुराल के लोगों के दिल में हमेशा राज करती हैं और परिवार में सौभाग्य लाती हैं। वृषभ राशि की लड़कियों पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है, इसलिए इनके घर में कदम रखते ही माता लक्ष्मी की विशेष कृपा पूरे घर में होने लगती है। नंबर तीन, कन्या राशि। कन्या राशि की लड़कियां बहुत समझदार होती हैं। वह हर काम बहुत सोच समझकर करती हैं। यह अपने पति और ससुराल वालों से बहुत प्यार करती हैं और उनका बहुत ध्यान रखती हैं। वह खुद के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती है और उसकी सफलता में अहम भूमिका निभाती। यह अपने पति के साथ हर सुख दुख में साथ निभाती हैं। ये जिससे भी शादी करती हैं उनके जीवन में खुशियां और सौभाग्य आता है। इनके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती है। ये काफी मेहनती होते हैं और मेहनत से घर को संवार है। नंबर चार, मकर राशि। मकर राशि की लड़कियां बहुत ही मेहनती होती है और मुश्किलों से पीछे नहीं हटती हैं। यह न केवल अपने करियर में तरक्की करती हैं बल्कि अपने पति की सफलता में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। ये परिवार के लिए अच्छी सलाहकार साबित होती हैं और हमेशा उनके भले के बारे में सोचती हैं। इस राशि की लड़कियों से विवाह करने वाले का भाग्य चमक उठता है। ये हंसमुख स्वभाव के होते हैं और इनके इसी स्वभाव के कारण लोग इनकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। नंबर पाँच, मीन राशि। मीन राशि की लड़कियां स्वभाव से बहुत विनम्र होती हैं और यह जिस जगह पर भी जाती हैं उस जगह को बहुत शुभ बना देती हैं। इनसे शादी करने के बाद पति और ससुराल का भाग्य बदल जाता है और उन्हें जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। अगर आपकी राशि भी इनमें से है तो आप अपने पति और ससुराल के लोगों के लिए लकी हो सकती हैं। चलिए अब जानते हैं ससुराल वालों पर राज करने वाली उन पांच नाम वाली लड़कियों के बारे में। नंबर एक, त नाम वाली लड़कियां। त नाम वाली लड़कियां बहुत ही ज्यादा चालाक होती है। इन्हें दूसरों का दिल जीतना और दूसरों से बात मनवाना अच्छी तरह से आता है। ये जब अपने ससुराल जाती है वह अपनी मीठी मीठी बातों से सभी को अपनी ओर कर लेती है। इसके बाद हर कोई इन्हीं की प्रशंसा करता है और इनके खिलाफ भी नहीं जाता है। दोस्तों, इनकी यही कला सबका दिल जीत लेती है और वह वहां पर आजीवन राज करती है। नंबर दो, एच नाम वाली लड़कियां। यह अपने हुनर से ससुराल वालों को खुश कर देती है। इनकी खूबियों को ससुराल वाले भी नज़रअंदाज नहीं कर पाते। इस प्रकार इनके प्रति पूरे परिवार में इज्जत बनी रहती है। ऐसी बहू आने से ससुराल वालों का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। इसी कारण एच ना वाली लड़कियां भी ससुराल में मान सम्मान के साथ राज करती है। नंबर तीन, एम नाम वाली लड़कियां। एम नाम वाली लड़कियां दूसरों के दिमाग को बदलना अच्छी तरह जानती है। उनकी बातें इतनी ज्यादा प्रभावी होती है कि हर कोई इनकी बातें मानने के लिए मजबूर हो जाता है। एम नाम वाली लड़कियां स्वयं को ससुराल के अनुसार नहीं डालती है, बल्कि उन लोगों को अपने जैसा बना देती है। इन्हें जीवन में बदलाव बहुत ज्यादा पसंद होता है। नंबर चार, एस नाम वाली लड़कियां। इस नाम वाली लड़कियां थोड़ी अलग प्रकार की होती हैं। इन्हें गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। ये ससुराल में बड़े ही ठाट बाट से रहती है। जो भी व्यक्ति एस नाम वाली लड़की का हक मारने की कोशिश करता है तो वह अधिक समय तक इनके सामने टिक नहीं पाता है। दोस्तों, यह अपनी बातों व कर्मों के दम पर सभी को अपने बस में करके रखती है, जबकि ससुराल में कई गलत लोग तो इनसे खौफ भी खाते हैं और यह अपने ससुराल में रानी की तरह रहती है। नंबर पाँच, डी नाम वाली लड़कियां। जिन लड़कियों का नाम डी अक्षर से शुरू होता है उनकी किस्मत काफी अच्छी मानी जाती है। ऐसी लड़कियां हर काम में सफलता पाती हैं। यह एक बार जिस काम को करने की ठान लेती हैं उसमें जीत हासिल करके ही दम लेती हैं। इन्हें लाइफ में सारी सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं। इन्हें किस्मत का खूब साथ मिलता है। यह अपने साथ साथ अपने पति के लिए भी भाग्यशाली मानी जाती हैं। तो दोस्तों, ये थी वह पांच नाम वाली और पांच राशि की लड़कियां जो कि ससुराल में राज करने के लिए ही जन्म लेती है। आपकी राशि क्या है और आपका शुभ नाम किस अक्षर से शुरू होता है, comment करके बताएं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो comment बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा। दोस्तों, comment बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूलें। धन्यवाद।